इस वीडियो में हम बात करेंगे चार भुजा वाली आकृतियों की, जिन्हें हम कहते हैं चतुर्भुज, यानी कि चार भुजाएँ। तो यहाँ पर मैं कुछ चार भुजा वाली आकृतियाँ बनाता हूँ। समझो कि ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, ये हुआ एक चतुर्भुज। यहाँ पर ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये भी एक चतुर्भुज हुआ। यहाँ पर ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये भी एक चतुर्भुज हुआ। और यहाँ पर ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, ये भी एक चतुर्भुज हुआ। तो कौन सी आकृतियाँ चतुर्भुज नहीं है? जैसे कि यहाँ पर ये एक, ये दो, ये तीन भुजा वाली आकृति, ये त्रिभुज है, ये एक चतुर्भुज नहीं है। या फिर यहाँ पर पाँच भुजा वाली आकृति जिसे हम कहते हैं पंचभुज, तो ये है यहाँ पर एक पंचभुज, तो ये भी एक चतुर्भुज नहीं है। या मैं बनाऊं यहाँ पे एक वृत्त, तो ये जो वृत्त है इसकी तो एक भी भुजा नहीं है, इसकी कोई भी भुजा नहीं है, ये सिर्फ गोल ही घूमते जा रहा है, तो ये भी एक चतुर्भुज नहीं है। तो चलो ये तो साफ हुआ कि चार भुजा वाली आकृतियों को हम कहते हैं चतुर्भुज। चलो अब देखते हैं कि अलग-अलग प्रकार के चतुर्भुज कौन-कौन से होते हैं। तो शुरू करते हैं समांतर चतुर्भुज से। तो समांतर चतुर्भुज ऐसे चतुर्भुज होते हैं जिनकी सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं एक समांतर चतुर्भुज बनाता हूं, तो ये रहा एक समांतर चतुर्भुज। तुम यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो सम्मुख भुजाएँ हैं ये समांतर है। जैसे कि जो ये वाली भुजा है और जो ये वाली भुजा है, ये दोनों भुजाएँ सम्मुख भुजाएँ हैं और ये दोनों भुजाएँ समांतर हैं। ये दोनों एक ही दिशा में जा रही हैं, इसे हम कहते हैं समांतर भुजाएँ। और जो ये वाली दो भुजाएँ भी हैं, ये दोनों भुजाएँ भी समांतर भुजाएँ हैं। तो ये दोनों सम्मुख भुजाएँ भी यहाँ पर समांतर हैं, ये एक ही दिशा में जा रही हैं। तो ऐसे चतुर्भुज को हम कहते हैं समांतर चतुर्भुज, जहाँ पर सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं। समांतर चतुर्भुज का अगर मैं एक और उदाहरण दूँ तो यहाँ पर मैं लेता हूँ एक वर्ग। तो वर्ग भी एक समांतर चतुर्भुज होता है, क्योंकि तुम यहाँ पर देख सकते हो कि वर्ग की जो सम्मुख भुजाएँ हैं, ये वाली जो सम्मुख भुजाएँ हैं ये समांतर हैं, और वर्ग की जो ये वाली सम्मुख भुजाएँ हैं ये भी समांतर हैं। तो वर्ग भी समांतर चतुर्भुज का ही एक प्रकार है। अब कौन सा चतुर्भुज समांतर चतुर्भुज नहीं होता? तो चलो मैं एक उदाहरण लेता हूं। समझो कि ये एक भुजा हो गई, ये हो गई दूसरी भुजा, और यहाँ पर ये मैं ले लेता हूँ तीसरी भुजा, और ये मैं ले लेता हूँ यहाँ पर चौथी भुजा। तो ये जो मैंने चतुर्भुज बनाए हैं यहाँ पर, तुम यहाँ पर देख सकते हो कि जो एक जोड़ा है सम्मुख भुजाओं का, ये वाला, ये यहाँ पर समांतर है, ये सम्मुख भुजाएँ यहाँ पर समांतर हैं, लेकिन जो ये वाली दो सम्मुख भुजाएँ हैं ये यहाँ पर समांतर नहीं है।
ये आगे जाके एक दूसरे को कहीं ना कहीं प्रतिच्छेद करेंगी। तो ये जो है यहाँ पर ये दोनों भुजाएं समांतर नहीं है, तो ये चतुर्भुज समांतर चतुर्भुज नहीं हुआ। चलो अगला प्रकार देखते हैं। तो चतुर्भुज का अगला प्रकार है समचतुर्भुज। तो समचतुर्भुज ऐसे समांतर चतुर्भुज होते हैं जिनकी सभी भुजाओं की लंबाई समान हो। तो समझो कि मैं यहां पर एक समांतर चतुर्भुज लेता हूं, तो ये एक समांतर चतुर्भुज तो है, इसकी दोनों ही सम्मुख भुजाएं समांतर हैं, लेकिन यहां पर इसकी सभी भुजाओं की लंबाई समान नहीं है। यहां पर मैं देख सकता हूं कि ये वाली भुजा और ये वाली भुजा की लंबाई समान है, और यहां पर ये वाली भुजा और ये वाली भुजा की लंबाई समान है, लेकिन सभी भुजाओं की लंबाई समान नहीं है। तो ये एक समचतुर्भुज नहीं हुआ। अगर मैं एक समचतुर्भुज बनाऊं तो वो कुछ ऐसा बनेगा जैसे कि यहाँ पर ये एक भुजा हो जाएगी, ये हो जाएगी दूसरी भुजा, ये होगी यहाँ पर तीसरी भुजा और ये आ जाएगी यहाँ पर चौथी भुजा। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो कि इसकी सम्मुख भुजाएं समांतर हैं और सभी भुजाओं की जो लंबाई है वो समान है। तो ये हुआ एक समचतुर्भुज। अगर मैं समचतुर्भुज का एक और उदाहरण लूं तो वर्ग समचतुर्भुज का ही एक प्रकार है। यहां पर तुम देख सकते हो कि जो सम्मुख भुजाएं हैं वो समांतर हैं, तो ये दोनों सम्मुख भुजाओं का जो जोड़ा है वो समांतर है और यहाँ पर सारी भुजाओं की जो लंबाई है वो समान है। तो यहाँ पर ये हुआ एक समचतुर्भुज। चलो अगले प्रकार के चतुर्भुज की बात करते हैं। तो हम आते हैं आयत पर। तो आयत एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है जिसके सभी कोण समकोण होते हैं। तो मैं यहाँ पर एक आयत बनाता हूं। तो यहाँ पर ये रहा एक आयत। तुम देख सकते हो ये एक समांतर चतुर्भुज है क्योंकि यहाँ पर ये वाली भुजा और ये वाली भुजा ये दोनों समांतर भुजाएं हैं और ये वाली भुजा और ये वाली भुजा ये दोनों भुजाएं भी समांतर भुजाएं हैं। तो एक समांतर चतुर्भुज हुआ, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर ये जो कोण है ये एक समकोण है और यही नहीं, इसके सभी आंतरिक कोण यहाँ पर समकोण है। तो ये सारे कोण यहाँ पर समकोण हैं। तो ये हुआ एक आयत। तो आयत एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है जिसके सभी आंतरिक कोण समकोण होते हैं। और मैं यहाँ पर यह भी कह सकता हूं कि यहाँ पर सम्मुख भुजाओं की जो लंबाई है वो समान होती है। अगर मैं आयत का एक और उदाहरण लूं तो मैं यहाँ पर लेता हूं एक वर्ग। तो एक वर्ग एक आयत भी होता है क्योंकि एक समांतर चतुर्भुज तो ये है ही, जैसा हमने पहले देखा हुआ है, और वर्ग के सभी आंतरिक कोण समकोण भी होते हैं। तो वर्ग एक प्रकार का आयत भी हुआ। तो यहाँ पर हमने चतुर्भुज के अलग-अलग प्रकार देखे और हमने देखा कि यहाँ पर जो वर्ग है वो हर एक प्रकार में आता है। तो जो वर्ग है वो एक ऐसा चतुर्भुज है जो समांतर चतुर्भुज भी है, समचतुर्भुज भी है और आयत भी है। तो ये था वीडियो चतुर्भुजों के वर्गीकरण के बारे में।